हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का मैथ्स का चैप्टर नंबर टू, उसकी एक्सरसाइज 2.7। ये हमारे इस चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है। इसमें भी हमें क्या करना है, देखो सभी क्वेश्चंस में हमें क्या करने के लिए बोला गया है, फाइंड करने के लिए बोला गया है क्वेश्चन नंबर फाइव तक हमें, और सब में आप देख रहे हो डिवाइड के ही साइन लगे हुए हैं। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, पहले हमने डेसिमल को होल नंबर से डिवाइड किया। सेकंड में भी देखो यही है कि लेकिन हम जो सेकंड में करेंगे ना, जैसे कि हमने 2.6 में किया था ना, 10 से 100 से मल्टीप्लाई किया था, ऐसे इसमें हम डिवाइड करेंगे। ठीक है, यहाँ पे सब 10 से करेंगे और यहाँ पे सिर्फ 100 से करेंगे और इधर हम 1000 से डिवाइड करेंगे। ठीक है, बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है और बहुत जल्दी हो जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन में है हमारा 0.4 डिवाइडेड बाय टू। ठीक है, अब इसको हमने टू से डिवाइड करना है। तो देखो अभी तक जैसे हम करते आ रहे हैं, पॉइंट हटाते हैं, नीचे हम टेन लिख देते हैं, जितनी ऊपर जितनी डिजिट के बाद पॉइंट होता है उतने ही हम जीरो नीचे लगा देते हैं। यहाँ पे वन डिजिट के बाद तो हमने वन जीरो लगा दिया, टू आ गया। यहाँ पर हमारा हो गया फोर अपॉन टेन और यहाँ पे क्या है हमारा टू है। और हमेशा हमें पता है कि जब भी हम डेसिमल के अंदर या fraction के, डेसिमल में नहीं fraction के अंदर जब भी हम डिवाइड करते हैं तो वो रेसिप्रोकल हो जाता है ना, और फिर वो हम उसका साइन चेंज कर देते हैं, डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे ये फोर अपॉन टेन है, तो यहाँ पे टू के नीचे वन आ जाएगा, तो टू अपॉन वन का वन अपॉन टू हो जाएगा, यहाँ पे टू से टू कट जाएगा, बचेगा क्या हमारा सिर्फ टू अपॉन में टेन। अब नीचे वन जीरो तो ऊपर वन डिजिट के बाद डेसिमल आ जाएगा। ठीक है, ऐसे zero point three five divided by five, यहाँ से हमने डेसिमल हटाया, नीचे टू जीरो आ गई, टू डिजिट है तो two zero divided by five. अब यहाँ पे इसके नीचे वन है, रेसिप्रोकल हो जाएगा, डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, वन अपॉन फाइव हो जाएगा। यहाँ से फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन को वन से किया, फाइव हंड्रेड को वन से किया तो सेवन अपॉन हंड्रेड, और नीचे टू जीरो है तो टू डिजिट के बाद ऊपर पॉइंट आ जाएगा। Two point four eight divided by four, यहाँ से हमने डेसिमल हटाया, नीचे दो जीरो लगाई। अब ये जो हमारा फोर अपॉन वन है, वन अपॉन फोर हो जाएगा और ये हमारा कट जाएगा फोर के टेबल से, सिक्सटी टू, फोर सिक्स है ट्वेंटी फोर और फोर टू जा एट, तो सिक्सटी टू अपॉन में हंड्रेड आ गया। और यहाँ पे हमने नीचे से दो जीरो हटाई, ऊपर दो डिजिट के बाद हमारा पॉइंट आ गया। Sixty five point four divided by six, यहाँ से भी हमने डेसिमल हटाया, नीचे टेन आ गया और सिक्स आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ये कट जाएगा सिक्स के टेबल से, ये दोनों जो है वो सिक्स के टेबल से कट जाएगा, बचेगा वन हंड्रेड नाइन अपॉन में टेन। देखो सिक्स वन जा सिक्स हो जाएगा और ये हमारा फिफ्टी फोर, हमने दो डिजिट एक साथ लेंगे तो पहले हमें जीरो एक लिखना पड़ता है ना, तो दोनों फिफ्टी फोर साथ में लेने के लिए हमें पहले जीरो लगाना पड़ेगा और सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो वन हंड्रेड नाइन हो गया। और वन हंड्रेड नाइन अपॉन में क्या है टेन, तो वन नीचे जीरो है तो ऊपर वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा।
फाइव वाला six, six hundred fifty one point two divided by four, यहाँ से डेसिमल हटाया, नीचे टेन आ गया, ये भी फोर अपॉन वन है तो वन अपॉन फोर हो जाएगा, मल्टीप्लाई का साइन हो जाएगा, फोर से कट जाएगा ये हमारा और बचेगा हमारा one hundred, one thousand six hundred twenty eight upon में टेन, नीचे से जीरो हटेगी और ऊपर वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा। सिक्स भी ऐसे करेंगे, fourteen point four nine divided by seven, तो यहाँ से हमारा डेसिमल हटा, नीचे हंड्रेड आ गया, सेवन अपॉन वन का वन अपॉन सेवन हो गया, साइन डिवाइड से मल्टीप्लाई में चेंज हो गया, सेवन से कट जाएँगे दोनों, बचेगा टू हंड्रेड सेवन अपॉन में हंड्रेड, नीचे से दो जीरो हटा के ऊपर दो डिजिट के बाद पॉइंट लगा देंगे। अब ये फर्स्ट क्वेश्चन का लास्ट है, zero point eight zero divided by five, तो यहाँ पे हमारा ये डेसिमल हटा, नीचे दो जीरो आ गई, यहाँ पे हमारा फाइव के नीचे वन है, फाइव अपॉन वन का वन अपॉन फाइव हो जाएगा, फाइव के टेबल से कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव सिक्स जा, हमारा कट जाएगा तो क्या आएगा यहाँ पे थ्री हो जाएगा, तो फाइव सिक्स जा थर्टी हो जाएगा, तो सिक्सटीन अपॉन में हंड्रेड हो गया। आप डिवाइड करके साइड में देख सकते हो, तो नीचे दो जीरो हैं, ऊपर दो डिजिट के बाद पॉइंट लग गया तो बन गया जीरो पॉइंट वन सिक्स, इसका जो है वो आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड में भी देखो हमें फाइंड करने के लिए ही बोला गया है, लेकिन अब हमें जो है वो टेन से डिवाइड करना है डेसिमल को, जो हम जितने भी हमें ये देखो सभी में टेन दे रखा है तो हमने सभी को टेन से डिवाइड करना है। जब हमें डेसिमल के अंदर टेन से हंड्रेड से या थाउजेंड से डिवाइड करना होता है तो हम इस तरीके से करते हैं। यहाँ पे हमारा ये डेसिमल क्या है हट जाएगा, ठीक है। अच्छा अभी हम इन दोनों को डिवाइड करते हैं, अभी हम डेसिमल हटाएँगे। देखो ये क्या है हमारा four point eight divided by ten, तो हमने फोर पॉइंट एट अपॉन में टेन लिख दिया क्योंकि ये दोनों डिवाइड हो रहे हैं, तो हमने इसको, ये हमारा जो है इसके नीचे आ जाएगा क्योंकि ये डिवाइड हो रहा है, तो हमने इसको ऐसे ही लिख दिया। अब देखो ऊपर वन डिजिट के बाद पहले से ही पॉइंट है और एक जीरो नीचे भी दे रखी है, तो अब क्या होगा, तो जो पहले से वन डिजिट के बाद पॉइंट है और वन नीचे है तो वन प्लस वन टू हो जाएगा ना, तो अब दो डिजिट के बाद पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। यानी कि जो हमारा पॉइंट है वो एक क्या हो रहा है, वो हमारा जो पॉइंट है वो लेफ्ट हैंड साइड पे आगे शिफ्ट हो जाएगा। जैसे कि हमने मल्टीप्लाई में किया था ना, देखो four point eight divided by ten, इसको हम अगर चाहो तो आप इसको इस तरीके से करो, लेकिन हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं। बस ये देखो वन जीरो है तो हमारा जो पॉइंट है वो one digit left hand side पे जो है वो ट्रांसफर या शिफ्ट हो जाता है, ये जो है वो इसका आंसर बनेगा, ठीक है। ऐसे सब में आप जो है टेन दे रखा है तो वन वन डिजिट जो है वो आगे जाता जाएगा। आप इसको इस तरीके से भी कर लो, देखो fifty two point five upon में टेन आ गया, अब नीचे वन जीरो है तो डेसिमल एक डिजिट आगे चला जाएगा। बस इतना सा ही आपको करना है। ऐसे ही हमें हंड्रेड में करना होता है, <clears throat> दो जीरो होती है तो दो डिजिट आगे चला जाता है, थाउजेंड में तीन डिजिट आगे चला जाता है। करने का तरीका question number second third fourth में तीनों में ही सेम आएगा हमारा।
इन क्वेश्चंस में कुछ भी खास नहीं है, इसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी बता देती हूँ। बस आपने इसको दोनों को अपॉन में लिखना है, जीरो पॉइंट सेवन अपॉन में टेन, वन जीरो है तो वन डिजिट वो आगे चला गया डेसिमल। यहाँ पे भी टेन है तो यहाँ पे क्या था, थ्री थ्री पॉइंट वन था, तो अब क्या हो जाएगा, थ्री पॉइंट थ्री वन हो जाएगा, क्योंकि टेन आ गया, ये टेन हट जाएगा, पॉइंट एक डेसिमल आगे हमारा लेफ्ट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, सेवंथ में देखो, सेवंथ में भी टेन है, अभी हमारा पॉइंट क्या है, यहाँ पर है, तो अब ये एक डिजिट इधर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा हमारा two seven point two two three, एक डिजिट आगे आ गया ना ये। ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे भी एक डिजिट जो है वो शिफ्ट हो जाएगा आगे, अपॉन में आपने टेन सब में लिखना है। इसका सिक्स हो गया। अब हम देखते हैं इसका सेवन। सेवंथ में भी सेम इसी तरीके से है, three point nine seven divided by ten, तो थ्री से three point nine seven upon में टेन। अब ये जो हमारा डेसिमल इधर है वो हमारा इधर आ जाएगा एक डिजिट आगे, तो देखो यहाँ से ये आगे आ गया ना पॉइंट, तो यहाँ पे हमने जीरो लगा दी। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें हंड्रेड से करना है। ठीक है, तो यहाँ पे अब दो डिजिट आगे जाएगा। अभी यहाँ पर है तो एक डिजिट तो हमारी ये हो गई, एक डिजिट हमें और जीरो लगाना पड़ेगा, तभी हमारी वो टू डिजिट बनेगी, फिर ये आगे शिफ्ट हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर भी हमारे पास यहाँ पर है तो इसके आगे करना है आपको। ठीक है, इससे भी आगे, अभी तो हमारा वन और टू, तो वन जीरो तो पहले से थी, एक जीरो हमें जो है यहाँ पे और लगानी पड़ी, क्योंकि हमें टू डिजिट आगे शिफ्ट करना था, क्योंकि नीचे हंड्रेड है ना, तो यहाँ पर हमारा डेसिमल था, तो वन टू टू जीरो लगानी पड़ी, फिर हम इसको यहाँ पे शिफ्ट कर पाएंगे। ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ पे भी सेम यही करना है, जीरो पॉइंट सेवन एट है तो दो डिजिट के बाद करना है, तो एक डिजिट तो हमारी यही हो गई, एक जीरो हमें और लगानी पड़ी, फिर हमने उसको यहाँ पे शिफ्ट कर दिया आगे, zero point zero zero seven eight हो गया। यहाँ पे भी, यहाँ पे तो हमारे पास है, तो यहाँ पे हमें दो डिजिट आगे करना तो हमारा पॉइंट यहाँ आ जाएगा और नीचे से हंड्रेड हट जाएगा, तो four point three two six हो जाएगा। ठीक है, इसका हम देखते हैं फिफ्थ। फिफ्थ है thirty twenty three point six, तो यहाँ पे भी टू डिजिट आगे हो जाएगा, तो दो डिजिट आगे कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, तो ये आगे आ गया ना, पॉइंट जीरो पॉइंट हो गया। यहाँ पे भी टू डिजिट आगे हो जाएगा, तो यहाँ से ये आगे हो गया, तो क्या हो गया, zero point nine eight five three हो जाएगा। ठीक है, सिक्स्थ हो गया इसका। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी जो है वो कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखो क्वेश्चन नंबर फोर में हमें थाउजेंड से डिवाइड करना है। अब थ्री जीरो हो गई है, तो थ्री डिजिट जो है वो हमारा लेफ्ट हैंड साइड के हो जाएगा। एक डिजिट तो है, दो जीरो हमें और लगानी पड़ी, तभी वो वन टू थ्री डिजिट बन गई। अब हम इसको पॉइंट को यहाँ लगा सकते हैं। ऐसे यहाँ पे थ्री जीरो है तो वन टू एक जीरो लगानी पड़ेगी, है ना, वन टू, तो एक जीरो लगा दी, थ्री डिजिट बन गई, पॉइंट हमारा यहाँ पे आ गया।
इसके अंदर भी देखो, यहाँ पे भी थ्री ज़ीरो है तो यहाँ पे हमारे पास टू डिजिट है। एक ज़ीरो लगा के हम उसको थ्री डिजिट बना लेंगे। ठीक है तो हमारा पॉइंट जो है वो आगे की तरफ़ लेफ़्ट हैंड साइड शिफ्ट हो जाएगा। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी थ्री ज़ीरो है, ठीक है तो इसको भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे तो हमारे पास थ्री डिजिट है तो वन टू थ्री यहाँ पर हमारा जो है वो डेसिमल आ गया। देखो zero point one two eight nine हो गया। ये हो गया हमारा इसका फोर्थ। फाइव में भी zero point five divided by thousand है। अब यहाँ पे हमारे पास एक डिजिट है, अभी हमें दो डिजिट और चाहिए पॉइंट को आगे करने के लिए, तो दो जीरो हम लगा लेंगे और हमारा पॉइंट आगे की तरफ़ शिफ्ट हो जाएगा। तो डिवाइड हम जो है ना डेसिमल में इस तरीके से जो है करते हैं, अगर हमें टेन से हंड्रेड से या थाउज़ेंड से करना हो तो। तो ये हो गया हमारा question number four. Question number five में भी हमें फाइंड करने को डिवाइड करने के लिए बोला गया है, लेकिन यहाँ पर हमें जो है होल नंबर को डेसिमल से डिवाइड करना है। फ़र्स्ट में हमने डेसिमल को होल नंबर से किया था, अब हम करेंगे होल नंबर को डेसिमल से डिवाइड। तो फ़र्स्ट है seven divided by three point five, तो यहाँ से हमारा डेसिमल हट जाएगा। उसी तरीके से हमने करना जैसे हमने पहले किया था क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट में। यहाँ से हमारा डेसिमल हट जाएगा, नीचे वन डिजिट के बाद पॉइंट है तो यहाँ पे वन ज़ीरो आ जाएगी। सेवन और थर्टी फाइव आपस में कट हो जाएँगे, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। आंसर में हमारे क्या आएगा, फिर यहाँ पे हमारा कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ठीक है, आंसर आएगा हमारा टू। यहाँ पे भी ऐसे thirty six divided by zero point two, तो यहाँ से डेसिमल हट गया, नीचे टेन आ गया। टू वन जा टू, टू एट जा टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, तो क्या आ गया, एटीन को टेन से मल्टीप्लाई किया तो वन हंड्रेड एटी। यहाँ पे हम डेसिमल को डेसिमल से डिवाइड कर रहे हैं, ये भी हमारा थ्री पॉइंट टू फाइव है, जीरो पॉइंट फाइव, तो दोनों डेसिमल को हम हटा देंगे। जहाँ से हमने इसको हटाया, यहाँ पे टू डिजिट है तो दो जीरो आ गई, यहाँ पे वन डिजिट है तो वन जीरो आ गई। अब ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, फाइव अपॉन टेन का क्या बन जाएगा, टेन अपॉन फाइव बन जाएगा। जीरो से जीरो कट जाएगी, फाइव से हम इसको काट देंगे तो बचेगा क्या हमारा सिक्सटी फाइव अपॉन में टेन। नीचे वन जीरो है तो ऊपर वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। इसका फोर देखते हैं, thirty point nine four divided by zero by zero point seven, यहाँ से पॉइंट हटाया दो जीरो, यहाँ से पॉइंट हटाया वन जीरो, ठीक है। यहाँ पे देखो ये सेवन अपॉन टेन का ये डिवाइड मल्टीप्लाई पेन चेंज हो जाएगा, सेवन अपॉन टेन का टेन अपॉन में सेवन हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। सेवन से हमारा ये कट जाएगा, वन जीरो से वन जीरो कट जाएगी, बचेगा four hundred forty two upon में टेन, नीचे वन जीरो ऊपर वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा। Zero point five divided by zero point two five, ठीक है, दोनों के डेसिमल हटा दो, इसके नीचे टेन आएगा, इसके नीचे हंड्रेड आएगा, डिवाइड रेसिप्रोकल हो जाए, डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड जो है हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो गया। फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, जीरो से जीरो कट हो जाएगा, बचेगा क्या ऊपर टेन और नीचे बचेगा हमारा फाइव, और इसको अगर हम काटेंगे तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, आंसर आएगा हमारा two.
सिक्स में भी हमें दोनों डेसिमल्स को डिवाइड करना है। डेसिमल हटा दो, नीचे हंड्रेड, इस डेसिमल को हटाया, यहाँ पे भी हंड्रेड। अब यहाँ पर हमारा रेसिप्रोकल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड का हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। दोनों को हमने जो है फाइव के टेबल से कट करना है, हमारा बचेगा यहाँ पर आ, ये दो जीरो से दो जीरो कट हो जाएंगे, यहाँ पे वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव और यहाँ पे बचेगा फाइव। अब one hundred fifty five five भी कट जाएंगे, ठीक है, फाइव के टेबल से। फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव, तो आंसर आएगा हमारा थर्टीन, ठीक है। इसके बाद हमारा seven seventy six point five divided by zero point fifteen, ये डेसिमल हट के टेन, इसको हटा के हमारा हंड्रेड आएगा। रेसिप्रोकल हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड का हंड्रेड अपॉन फिफ्टीन, फाइव के टेबल से कट जाएंगे, वन जीरो से वन जीरो कट जाएगी। वन फिफ्टी थ्री को भी हमारा जो है वो अगर हम टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो बन जाएगा वन फाइव थ्री जीरो, लेकिन अभी भी हमारा ये थ्री से कट जाएगा क्योंकि देखो थ्री वन जा थ्री, यहाँ पे काट के दिखाती हूँ, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री। अब फिफ्टी वन को आप टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो वन हंड्रेड टेन ही आएगा ना आपका, तो ये आपका आ जाएगा one hundred ten. Thirty seven point eight divided by one point four, यहां से डेसिमल हटा टेन, यहां से डेसिमल हटाया टेन। अब यहाँ पे देखो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा फोर्टीन अपॉन टेन का टेन अपॉन में फोर्टीन हो जाएगा, और ये जो है हमारा पहले कटेगा सेवन के टेबल से, सेवन टू जा फोर्टीन, ये भी हमारा सेवन से कट हो जाएगा। उसके बाद फिर हम इसको टू से काटेंगे और टेन से टेन कट हो जाएगा, बचेगा फाइनली हमारा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। सेवन एट हो गया इसका nine, two point seven three divided by one point three, यहां से डेसिमल हट गया हंड्रेड, यहां से डेसिमल हटा टेन, रेसिप्रोकल हो गया थर्टीन अपॉन टेन का टेन अपॉन थर्टीन, मल्टीप्लाई आ गया साइन हमारा, ये हमारा कट जाएगा थर्टीन के टेबल से, ठीक है, और जीरो से जीरो कट हो जाएगी, थर्टीन के टेबल से कट गया और जीरो से हमारी जीरो कट हो गया, तो बचा हमारा ट्वेंटी वन अपॉन में टेन। अब नीचे से जीरो हटा के ऊपर हमारा वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें बोला गया है a vehicles a vehicle covers a distance for 43.2 kilometer in 2.4 liter of petrol, यानी कि 2.4 लीटर पेट्रोल के अंदर इतना डिस्टेंस जो है वो कवर किया गया है। तो how much distance will it cover in the one litre petrol, तो वन लीटर पेट्रोल में कितना डिस्टेंस जो है वो कवर किया जाएगा। तो हम लिखेंगे distance cover in 2.4 litre of petrol 43.2 kilometre, distance cover in one litre petrol 43.2 को डिवाइड कर देंगे 2.4 लीटर से, डिवाइड हम नीचे करेंगे, यहां से हम क्या करेंगे, यहां से हमने डेसिमल हटाया 10, यहां से भी डेसिमल हटाया 10, क्योंकि वन वन डिजिट के बाद डेसिमल लगा हुआ है। यहां पर हमारा देखो ये डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा 24 अपॉन में 10 का हो जाएगा 10 अपॉन मैं यहाँ पे आपको करके दिखाती हूँ। फोर थर्टी टू अपॉन में टेन मल्टीप्लाई हो जाएगा टेन अपॉन में ट्वेंटी फोर, रेसिप्रोकल हो गया ना। टेन से हमारा टेन कट गया, सिंपल। अब इसको टू से काटो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, सॉरी पहले आएगा टू टू जा फोर, फिर टू वन जा टू, फिर टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, जीरो आएगा बीच में क्योंकि दो डिजिट हम एक साथ ले रहे हैं, ठीक है। फिर से ये हमारा किससे जाएगा, सिक्स से चला जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स, यहाँ पर आ जाएगा सिक्स वन जा सिक्स, और यहाँ पे हमारा जो है सिक्स, फोर इधर चला जाएगा तो फोर्टी एट बन जाएगा, और सिक्स एट जा कितना होता है फोर्टी एट, तो बचेगा क्या हमारा एटीन, ठीक है। तो एटीन किलोमीटर जो है वो वन लीटर पेट्रोल में डिस्टेंस कवर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर और एक्सरसाइज दोनों कंप्लीट हो जाती हैं। सभी वीडियोस आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। वीडियोस हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.